नमस्कार विराट 24 नियूज में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ स्वाती एक बार फिर हाजिर हूँ रिवा जनपत पंचायत में जारी भष्टाचार और वसोली के साथ-साथ बाहरी व्यक्तियों को महातुपूर्ण सौपी गई जवाबदारी की खबर को लेकर साथ ही आपको बताएंगे कि कैसे एक जनपत अधिकारी ने सफेद पोस्त निकता की बात नहीं मानी तो मार खाया और दूसरी ताल से ताल मिला कर चली तो आप जेल की हवा खानी पड़ेगी रिवा जिले की जनपत पंचायत में किस तरह का भष्टाचार जारी है यह आए दिन देखने को मिलता है सिर्म और जनपत पंचायत में अपने चहेतों का भुगतान ना करने पर सिमरिया विधायक और CEO कांट देखी चुके हैं सायद अभी भूले भी ना होंगे ताजा मामला जनपत पंचायत रिवा में सामने आया है जहां अपने ही कर्मचारी से रिस्वत लेते रिस्वत खोर सी ईओ विजयलक्ष्मी मरावी और लेखा अधिकारी राम चंद वर्मा पकड़े गये जबकि एक ऐसा व्यक्ति बाल-बाल बचाया बचाया गया जिसका जनपत से कोई नाता ही नहीं है वे हैं ललित दुवेदी कंप्यूटर ऑपरेटर आपको याद दिला दें कि इसके पहले जबा जनपत पंचायत के मुखे कारिपालन अधिकारी और SDO त्योथर जनपत के लेखा अधिकारी के हाथ भ्रष्टाचार के रंग से लाल हो चुके हैं दिलासल जिले में भ्रष्टाचार का खेल सफेद पोसो की सह पर खेला जा रहा है जनपत पंचायत रीवा की बात करें तो यहां इसका भ्रष्टाचार से गहरा नाता है अगर जन्वत पंचायत रिवा में विगत 10 वर्सों के आय व्याय खर्च की विधिवत जाच की जाए तो करोडों का परदाफास हो सकता है लेकिन ऐसा होगा नहीं क्योंकि पूरा खेल माननीयों के संदक्षण में हुआ है हम आपको पता रहे हैं रिवा जन्वत पंचायत में किस तरह से धश्टाचार करने के लिए कर्मशारियों की पदिस्थापना विभागों का वित्रण कर तिजोरी भरने का खेल खेला जा रहा है द्रसर रिवाद जनपत पंचायत में विजय उपाध्याय एवं ललिक दुवेदी को कम्प्यूटर ओपरेटर की पद पर न्यूक्त किया गया है जो एक विधायत के खास बताये जाते हैं जो फिगत पाच बरसों से महत्पून जवाबदारियों का निर्वहन कर रहे हैं इनकी न्यूक्ती उस समय की गई थी जब कम्प्यूटर के बारे में जानने वाले लिपिक जनपत पंचायत में नहीं थे क्योंकि जनपत पंचायत में पदस्त कर्मचारी कम्प्यूटर में दक्षता हासिल कर चुके हैं और अनकंपन न्यूक्ती में भी ऐसे कर्मचारियों की न्यूक्ती हो चुकी है जो कम्प्यूटर ग्यान रखते हैं आप सोच रहे होंगे कि जब जनपत पंचायत के कर्मचारी कम्प्यूटर में दख्च है तो उनसे कारी क्यों नहीं लिया जा रहा है और इनी दोनों कर्मचारीों को महतुपून जवाबदारी क्यों सोपी गई है द्रसलीन कर्मचारियों को चर्चित विधायक का वर्दहस्त प्राप्त है और उनके करीबी हैं जनपद में इन दोनों के बिना एक पत्ता नहीं हिलता अगर यह कहें कि जनपद यही दोनों व्यक्तियों की द्वारा चलाया जा रहा है तो कोई अतिसन योगती नहीं होगी उसी का परणाम था कि दोनों भष्ट कर्मचारियों की द्वारा विभाग के ही एक अधिकारी का वेतर नहीं फीट किया जा रहा था और पैसो की मांग की जारी थी अपना नाम ना बताने की सर्थ पर जनपत के ही कर्मचारियों ने बताया कि जनपत सीओ विजयलक्षमी मरावी इनके ही सारे पर ही नाशती थी जो भी कर्मचारी बिधायक के घर हाजरी नहीं लगाता था उसका यही हाल होता था ना तो उसे सेलरी मिलती थी ना ही उसे महतपून कुर्सी सौपी जाती थी जिसके चलते सास की कर्मचारी धोप लेते जनपत कारियाले के बाहर बैठते हैं और कलेक्टरेट रेट पर मजदूरी पाने वाला व्यक्ति महतपून जबाबदारी निभा रहे हैं और अपने आका की तिजोरी भढ़ने के लिए सास की कर्मचारियों और ड्रामीड जनता का सोशड कर रहे हैं जनपत का कोई कर्मचारी बिरोध इसलिए नहीं करता है क्योंकि उसे डर है कि आवाज उठाएंगे तो कहीं सिर्म और जनपत सीईओ की तरह हाल ना हो जाए इसलिए एक चुप रहते थे जब सेर से पानी उपर हो गया तब पंचायत समन्यव्यक ने घोसखोर सी ईओ और कम्प्यूटर ओपरेटर की जानकारी लोका युक्त को दी थी और परिणाम आपके सामने हैं यह पूरा खेल जिला इस्तर के अधिकारियों के सनक्षण में चल रहा है ऐसा इसलिए कहा रहे हैं क्योंकि इन दोनों कम्प्यूटर ओपरेटरों की सिकायर पहले ही मुखे कारेपाला नधिकारी जिला पंचायत से की जा चुकी है आपको बता दें कि विजय उपाध्याई से जनपत निरी से रासी भुकतान पूल खाते से वेंडरों को रासी भुकतान तथा ग्राम पंचायतों के डियस से अप्रूबल खाता संचालन का प्रमाडी करण ग्राम पंचायतों को जनपद से गुगतान की जाने वाली समस्त राजी तथा जनपद में सभी सामगरी का क्रय एवं गुगतान का दाई को दिया गया है लेकिन इनकी द्वाड़ा अभी लेक का संधारन नहीं किया जाता हट तो यह है कि CEO जनपद एवं लेकपाल महेंद वर् भी योग खुद के और विधायक की चहते लोगों की हित में किया जा रहा है वहीं अगर बात करें लली दुबेदी कंप्यूटर ऑपरेटर की तो उन्हें को शाले के लेखा का कारी दिया गया है इनके द्वारा जनपद में पदस्त धिकारी कर्मचारियों तथा सचीवों क बेतन मनमानी तौर पर जब इक्षा होती है निकाली जाती है जिनसे नाराज होते हैं उनकी बेतन रोग दी जाती है बगेर पैसा लिए बेतन अवं अन्य भुग्दान नहीं किया जाता इनके प्रभार में सामाजिक सुरक्षा पिंसन योजना भी है जिसमें कतिपैर निरा जाता है उन हित्गराहियों की पिंसन स्विक्रित की जाती है से इसकी निरस्त कर दी जाती है राश्टिये परिवार सहायता योजना में भी इन ही के प्रभार में जन्पत छेत्र में कितनी आवेदन प्राप्त हुए कितने स्विक्रित हुए तथा कितने अपात्र हुए कोई जानकारी नहीं रहती है, जो हित्गराही इनके पास पहुचा और उनकी सेवा कर दी, तो उनकी रास इसमें कृत हो जाती है, दोनों ऑपरेटरों के पास सभी योजनाओं के वित्तिये मामलों की आईडिये वब पासवर्ट अथा DST इनके अंदर में रहती है, जो सरा सर गलत ह अगर उपरोक्त सभी बिंदूओं की जाच कराई जाए तो बहुत बड़े घोटाले का खुला सा हो सकता है, लेकिन ऐसा लगता नहीं है कि सफेद पोसो की सनक्षड में फलफूर रहे दोनों भरस्टाचारियों पर कोई कारिवाही होगी, एक को लोका युक्त पुलिस ने हटाया जाता है, अपने आसपास की तमान छोटी बड़ी खबरों को देखने के लिए बने रहें विराट 24 के साथ, हमें दीजे इजाज़ात, बहुत बहुत धन्यवाद